सो हे रवश्कार दोस्तों आप सभी का एक और वीडियो में स्वागत है तो यहां पर आज MIUI 11 के लिए तीन तीन डिवाइस में MIUI 11 का अपडेट रेडमी के डिवाइस के लिए MIUI 11 का अपडेट यहां पे रोल आउट होना शुरू हो गया है और कौन-कौन से डिवाइस है तो यहां पर आपको अंदाज़ा थोड़ा सा लग जाएगा अगर इस लाइनप के साब से लगा हूं तो पहला डिवाइस इसको यहां पर MIUI 11 का अपडेट देखने को मिल गया है वो है नीचे सस्क्राइब बटन तो जल्दी से सस्क्राइब बटन तब हो उसके बाद आपको ब अगर आपको इसके पर फुल डेटेल्ड वीडियो देखनी है तो वो मैंने अपने दूसरे चैनल पर बना दी है आप जाके देख सकते हो जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा जिसमें आप अपडेट कैसे करना है वो भी चेक आउट कर सकते हो यहां पर थोड़ा खास आपको दिखाऊं तो यहां पर देख सकते हो मीवाई 11.2.0.2.0 का अपडेट देखने को मलता है जिसके अंडरे अंड्रोड शुकरटी पैच का अपडेट नहीं आया है बिलकुल चाही सुना आपने नहीं आया है साथी साथ यहां पर आपको जो मिल जाती है मिवाई 11 की कैसे करके भी जिसमें आपको नए आइकन्स देखने को मलते हैं थोड़े विज्वल क्लेटर्स जो रहते हैं उनको हटाया मतलब लाइन से वगेरा को हटा दिया है थोड़ी यहां पर मिलमेरिस्टिक लुक देने की कोशिश करी गई है वहीं पर साइसाथ बैटरी सेवर मोड आपको देखने को मलता है लेकिन आल्टरा बैटरी मोड कहीं से कहीं तक नहीं मिलता है निव फीचर की बात करें तो इसमें क्विक बॉल और एक काफी अच्छा फीचर जो की है क्विक रिपलाई का वह भी इसके अंदर देखने को मल जाता है बहुत ही अच्छी चीज यहां पर रगी है साइसा आप देख सकते हैं काफी क्लीन यहां पर है और काफी स्मूध वर्क कर रहा है अभी मुझे या सबसे ज़्यादा नोट 7 प्रो से भी ज्यादा स्मूध यहां पर वर्क कर रहा है रेड्मी नोट 4 में यह मीउवाइलेवन जिसमें बिलकुल भी लैग आपको नहीं देखने को मिल रहा है चाहे आप यहां पर एव वर्क के अंदर ही क्यों ना चले जाओ तो अभी तक बहुत स्मूध यहां पर मीउवाइलेवनिस के अंदर चलने को दिखता है यहां पर दूसरा डिवाइस अगर मैं आपको दिखा यहां पर यह अपडेट पर मैंने डिटेल रेडियो पहले ही बना चुका हूं तो लिंक इसका भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जाके आप चेक आउट कर सकते हो तो इसके अंदर भी सारे फीचर्स आपको यहां पर दे दिये जाते हैं जो कि हमको जिसकी उमीद थी मी स सब्सक्राइब को आपको बन चालू साथ ही साथ होमस्क्रीं लेयाउट जेंज करने का भी ऑप्शन मिलता है यहां पर आपको डिजिटल वैल बिइंग साथी साथ गें डबू मोन्ड में नहीं आता है भी देखोगे तो इसमें देखोगे थोड़ा सा लैग होता है वाल की भी जैसे स्विच होता है यहां पर यह रेड्मी नोट 4 में बिलकुल भी नहीं था तो यह चीज आपको यहां पर डिफरेंस दिखाना चाहरा हूं कि नोट 4 में कितना स्मूध युवाई दे दिया गया है साथी साथ अगर आप नोटिस करोगे तो यहां पर यह है लाइफ वाल पेपर जो कि आपको देखने को मिलता है आप लगा सकते हो अपने कोई भी मीवाई 11 के डिवाइस के अंदर चाहें नोट 4 हो नोट 5 प्रो हो नोट 6 प्रो हो नोट 7 प्रो हो लाइफ वाल पेपर कहां से चाहिए तो उसका भी आपको ग्लोट का लिंक दे दूंगा नीचे टेलिग्राम में जहां पर आपको लाइफ वाल पर के साथ साथ और भी अच्छे वाल पेपर देखने को मिल जाते हैं तो वह भी जाके आप जॉइन कर करना शुरू कर दिया है मिवा 11 का 10 11.0.2.0 अपडेट जो कि आज से यहां पर शुरू हो गया है इसके अंदर भी कुछ चीज मीचंग मिसिंग है जैसे कि मी शेयर आपको नहीं देखने को मलता है इसके अंदर मीशेर से यहां पर क्यों कटिंग करी लेकिन वह नहीं देखन को मिलता है बागी सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे जैसे डिस्पले में डार्क मोड वगेरा सेम आज नोट फाइब प्रो आपको सारे फीचर्स इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं स्क्रीन ले आउट चेंज करने का ओप्शन वगेरा साधी साथ बैटरी और वेल्टर बैटरी सेवर मोड तो किसी में नहीं आता है डिजिटल वैल बिंग और स्पेशल फीचर्स में गेम टबो और कोईक रिपलाई दोनों का उप्शन आपको इसके अंदर प्रेजेंट यहां पर रहता है यहां पर भी बात करें तो देखोगे कि एव वाल्ट में छेक आपको देखने को मिल जाती है तो यहां पर ऑपडेट कर लोघेज अंको देखने को अब रेडमी नोट 4 रेडमी नोट 5 प्रो और रेडमी वाई 2 के लिए तो अगर अपडेट करना है तो जैसे कि मैंने बता है लिंक डिस्क्रिप्शन मत जाएगा वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक करो शेयर करो अपने दोस्तों के साथ फिलाल के लिए तो इस वीडियो मित ही टेक केर बाई बाई